लखीमपुर खीरी के थाना क्षेत्र हैदराबाद पुलिस को मिली बड़ी सफलता। हत्या के आरोपियों को खून से रंगे कपड़े और मर्डर वेपन के साथ किया गिरफ्तार। थाना हैदराबाद क्षेत्र देवीपुर में 2 मई को हुई हत्या की घटना के संबंध में पुलिस अधीक्षक गणेश प्रसाद शाह ने इसकी जाँच आरोपियों को पकड़ने के लिए तीन टीमों का गठन किया था। इस घटना के आरोपियों को गिरफ्तार करने में इंटेलिजेंस विभाग की अहम भूमिका रही। ऐसा बताया जा रहा है कि सुरेंद्र पाल ने अपना जुर्म कबूल करते हुए बताया कि सुरेंद्र पाल अपनी सास सरस्वती, जिसके नाम कुल नौ बीघा जमीन थी, पिछले लगभग पंद्रह वर्षों में कुल तीन बार में अब तक साढ़े सात बीघा जमीन को अपनी सास से बिकवा कर सारे पैसे खुद ले लिया तथा अपनी सास व विकलांग साली पूनम को लगभग बारह वर्ष अपने घर पर ही रख रहा था। सुरेंद्र एक शातिर किस्म का व्यक्ति बताया जा रहा है, जिसने अपने पति पत्नी श्वेता को पाँच समूह के सदस्य बनवाया था। समूहों से पैसा लिया करता था तथा अन्य लोगों के समूह के खाते से पैसा निकालता था। समूहों की किश्त जमा नहीं कर पा रहा था, जिसके कारण लगभग उस पर एक लाख पचास हजार रुपए का कर्ज था, जो कि वापस नहीं कर पा रहा था। इसके पास पैसे का बहुत अभाव था, जिसकी वजह से दबाव बनाकर ससुराल में सास के नाम की जमीन बिक्री करना चाहता था। इन्हीं कारणों के चलते आए दिन इसकी सास ताना मारा करती थी। इन्हीं बातों से तंग आकर अन्य कोई किश्त चुकाने का जरिया न होने के कारण अपराध को अंजाम देने के लिए उसने बड़ी योजना बनाई। योजना के तहत दिनांक 25 को दिन में लगभग सवा ग्यारह बजे के मध्य की पत्नी साथ घर से बाहर गए तो सर्वप्रथम अपनी साली पूनम को कुल्हाड़ी से सिर पर वार करके कमरे से अंदर हत्या कर दी, जिसके 10 से 15 मिनट बाद इसकी पत्नी व सास बाहर से अंदर आए। तब उसने सास को कमरे में अंदर ले जाकर खड़े से वार कर हत्या कर दी। इसके बाद अभियुक्त ने अपने कपड़े अपनी पत्नी के साथ मिलकर रक्त को ढूँढने का प्रयास किया तथा कपड़े बदलकर अपनी अपनी पकौड़ी और चाट की दुकान ग्राम शाहपुर में समय करीब 12 बजे चला गया, जहाँ से पुनः वापस आकर लोगों को गुमराह कर घटना की सूचना 112 कंट्रोल रूम को दी थी। पुलिस द्वारा सुरेंद्र पाल व उसकी पत्नी सरस्वती और सरला की निशानदेही पर खून के छींटे लगे हुए कपड़े बरामद कर उस पर मुकदमा दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर जेल भेजा गया है।
देखिए, दो तारीख को थाना हैदराबाद में माँ और बेटी की हत्या की सूचना मिली थी। करीब शाम को ये सूचना आई थी कि माँ और बेटी को घर पे मार दिया गया था। उसके बाद हम लोगों ने सीओ के नेतृत्व में टीम बनाई थी। लगातार हमें जो साक्ष्य मिल रहे थे वो इशारा कर रहे थे कि ये घटना बाहर के लोगों के द्वारा नहीं बल्कि घर के लोगों द्वारा किया जा गया होगा। घर में कुल चार सदस्य थे, जिसमें सुरेंद्र पाल, उसकी पत्नी और सुरेंद्र पाल की सास और उसकी साली जिसकी उम्र बाईस साल थी, वो करीब इनके साथ बारह साल से रह रहे थे। सुरेंद्र पाल के लिए एक आर्थिक रूप से भी एक अच्छा एक स्रोत था, क्योंकि इनके पास ज़मीन थी और बेच के ये ज़मीन को पहले भी इनको सुरेंद्र पाल को कई रुपये दे, दे चुके थे। सुरेंद्र पाल के पास पैसे की कमी होने और इनके ऊपर कर्ज होने के कारण ये लगातार अपनी सास और अपने जो साली थी उस पर दबाव बनाते थे कि आप पैसे का प्रबंध करें और जो जो भी ज़मीन बचे हुए हैं उसको बेच के हमें पैसा दें। सास के द्वारा ये मना कर दिया गया तो खींच में आके सुरेंद्र पाल ने इसके हत्या की योजना बनाई। जिस दिन हत्या हुई है सुबह को सुरेंद्र पाल अपनी दुकान जाने से पहले सबसे पहले सा, अपनी साली को मारा। उसके बाद जब उसकी पत्नी और सास जब घर पे आई तो फिर सास को भी हत्या कर दी। पत्नी के द्वारा भी साक्ष्य को छुपाया गया है, इसकी जानकारी नहीं दी गई, उनके विरुद्ध भी कार्रवाई की जा रही है। और मैं बताना चाहूँगा कि इस पूरे घटना के खुलासे में हमारे एक हेड कांस्टेबल की बहुत अच्छी भूमिका रही, जिसको हम अलग से इनाम भी दे रहे हैं। पूरे घटना का जो मोटिव था, कहीं ना कहीं जो सास और उसकी साली है वो आर्थिक रूप से निष्प्रयोज इनके लिए साबित हो रही थी, क्योंकि इनको ये बोझ लग रहा था। दूसरा है कि जो इनके पैसे की मांग थी उसकी पूर्ति नहीं कर पा रहे थे। तीसरा एक कारण और भी संज्ञान में आ रहा है कि कहीं ना कहीं इसके ये मंशा भी थी कि ये हत्या करके जो इनके विपक्षी हैं, जो कभी इनके विरुद्ध मुकदमा किए थे, उनके भी विरुद्ध कार्रवाई हो जाए, तो ये तीनों ही उद्देश्य इनके एक साथ पूरे हो सकते थे।